कि एलो गाइज गोल अचीवर पॉइंट के लेक्शन नमबर 11 में लेक्शन नमबर 11 में आपका स्वागत है आज हम पार्शर फ्रेक्शन मेथट के थुरू इंटिकेशन के कोस्टन को कैसे सौल किया जाता है इसके बारे में हम स्टड़ी करेंगे तो सबसे पहले इंटिकेशन के कोस्टन को सौल करने के लिए हमें यह जानना जूरूरी है कि पार्शर फ्रेक्शन होता क्या है तो इसके बारे में स्टड़ी करेंगे सबसे पहले हम कि Parser Fraction Method होता क्या है और Parser Fraction Method क्यों करते हूं इसके बारे में Study करेंगे तो Guys सबसे पहले हमने माना कि कोई रेस्टन नमबर है हमारे पर रेस्टन नमबर वे नमबर होते है Guys which are written in the by q form जिनको हम P by q की form में लिखते है वह हमारे रेस्टन नमबर होते हैं तो मैंने जो रेस्टर फंक्शन लिया है यहां पर रेस्टर नंबर होते हैं लेकिन हम यहां पर कंसिडर कर रहे है काई रेस्टर फंक्शन तो मैंने एक रेस्टर फंक्शन यहां पर कंसिडर किया है तो 1 over x plus 3 second लिया है x over x minus 3 इन दुनों का addition operation किया बेटा आपने जब आम इनको add किया तो इसका L से माय है x plus 3 x minus 3 1 को x minus 2 से multiply करें गाइज and x को x plus 3 से multiply किया and open the bracket with the help of multiplication तो x minus 2 x को x से multiply किया x square x को 3 x से किया plus 3 x तो x square आ गया गया बेटा 3 x plus 1 x 4 x minus 2 divided by x plus 2 it means कि में जब में बेटा इन दोनों एडिशन operation लगाया है इसकी new form हमें यह मिली तो इस form को जो यह वाली form थी इस form को बेटा simple fraction बोलते हैं and इस जो combination से हमें मिली इस इन दोनों को एडिशन operation लगाके मिलीजे बोलते composite fraction इस इस काल्ड composite fraction तो it means कि simple fraction और composite fraction आज से हम क्योंकि हमने only क्या क्या है बेटा इन दोनों form को add गा दे एडिशन operation लगा दे हमें new form वी जिसको composite fraction बोलिया बोला हमने अगर हम इस अब हम यह कह सकते हैं यह दोनों form क्या है सेम है बड़ इडिशेपरेट इंटो टू पार्ट्स एंड इस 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 ओनली इन single form तो अगर मैं simple form को simple fraction को convert कर दिया composite fraction में अगर मैं इस से reverse process करूं इटमिन की हमें given है composite fraction इसको मैं इस वे में separate करूं इसको करने करना चाहता हूं मैं दो पार्ट में तो इसको मैं को reverse process लगानी पड़ेगी तो composite fraction को convert करना है simple fraction में तो इस process को बोलते पार्सर फ्रेक्शन में तो composite fraction को simple fraction में convert करने लिए जो प्रोसेज यूजे करते हैứng को बोलते हैं यह फिर पार्सर फ्रेक्शन method बोलते हैं बेटा तो guys before इसटी है को सनों को पार्सर फ्रेक्शन को सनों को पहले किस बेसिक रूल पता और और चाहिए कि पार्सर पंद चाहिए चिसके तुरू पासरिक्शन के कोस्टन हमारे खीक हो सके तो सबसे पहला हमारे जो बेसिक है कि कभी भी जो कोस्टन होगा अमारा प्रोपर फ्रेक्शन कucken allora त्वोंट सुट बी हिंदी अज ब đầu Higher को पीगरी होगी देखेंटाने बностиन थे साथे उसंके सब्सक्णिन को सकते हैं डिएकर्विस अमेयन पीडिरगेलि ओगी और एक्विस येखेंट हिए प्राइप्साल की बैएकर सकते हैं तो प्रोपर सgende白ंच होगी बेटा, degree of numerator is, numerator उपड़ वाले को बोलते हैं, अंस को बोलते हैं, तो degree of numerator is always less than degree of denominator, तो numerator की डिगरी कम होगी, denominator की डिगरी ज्यादा होती है, तो इस फोर्म को बोलते हैं, proper fraction form, बट, अगर इसका reverse हुआ, इट मिन्स की, degree of numerator is always greater than, और equal to denominator, तो जो degree है, numerator की याँ तो less होगी, सोरी बेटा, यहाँ पर गलर लिख दिया, greater होगी, या फिर equal होगी, degree जो होगी, उपर numerator की, जिसको अंस बोलते हैं, उसकी याँ तो denominator से ज़्यादा होगी, या फिर दोनों की degree, equal होगी, तो इस फोर्म को बोलते हैं, improper fraction form, कभी भी हमारा question, improper fraction form से solve नहीं हो सकता, improper को proper में convert किया जाएगा, पहले, उसके बाद ही question का solution होता है, तो हमने इसमें यह क्या बढ़ा, improper को, प्रोपर fraction में convert करना है, improper को convert करना है, प्रोपर में तो हम process जो use करते हैं, division process यूज करते हैं, device process, तो दोनों को, जो भी हमारा P by Q की form में question होगा, उन दोनों को divide करेंगे, and after that question जो हमारा होगा, improper चे proper fraction में convert हो जाएगा, गाईज, एक example लेते हैं, कि improper fraction को कैसे convert करते, प्रोपर fraction में, जैसे कि पहले मैंने एक example बताया था, आपको, x square plus 4 x minus 2 divided by x plus 2 और x minus 2, अगर मैं यह, बेटा, अगर, अगर, वी, अम इन bracket को open करेंगे, denominator के, नीचे power, जो maximum आई के 2i, degree of denominator 2 आएगा, और numerator पी 2 है, तो, जो numerator की degree है, और denominator की degree, both are equal, दोनों की degree equal है, तो, it means कि, this question is in our proper form, तो, एक improper form, sorry, improper form है, proper convert करने के लिए, मैंने क्या बताया था, division process यूज होती है, तो, इसको open किया, बेटा, x square, इसको इससे multiply किया, minus 2x, इसको इससे किया, plus 3x, यहाँ पे होगा, प्लस का x, plus minus, minus का 6, 3 into 2, 6, तो, इसको इससे हमने डिवाइड किया, जो कि, हमने 8 class में process पड़ी थी, तो, x square, plus 4x, minus 2, x square, plus 4x, minus 2, को डिवाइड किया, x square, plus x, minus 6, तो, यहाँ बेडिवीजन करने बेए, अपने course and 1 आया, रिमेंटर 3x, plus 4 आया, एंड, जो डिवाइजर आ गया, जिससे हमने डिवाइड किया, x square, plus x, minus 1, जिससे डिवाइड किया, तो, इसको रिटन करने का जो, method होता है, बेटा, जो हमने, small class में पड़ा आता, पिप, 6, 7, में, प्लस, रिमेंडर, को सेंट लिखते हैं, उसके बाद, प्लस, जो रिमेंडर अमारा बचा वो, डिवाइड में, डिवाइजर, अगर मैं इसको, तो, शोल कर दू, हमारे बाद, total, एडिवीडेंट वो, आ जाते हैं, जिसको, अमने, डिवाइड गया था, तो, इसी, फो में, इसको, लिख देंगे, तो, क्या होगा, जो, इंप्रोपर, फो में, तो, प्रोपर में, कनवर्ट हो जाएगी, तो, यहां पर जो, कोसेंट, अपना, वन है, कोसेंट की जाएगे, वन लिख दिया, आप्टर टेट, प्लस है, प्लस, रिमेंडर, यहां पर जो आए, अपना, 3X, प्लस, 4, 3X, प्लस, 4, एंड, डिवाइजर, डिवाइजर, यहां पर, एक्सट कोई सक्ष पीसिक्स मैंनस सिक्स एक्स arriving घर्प की उपर जो फावर एक्स की वन है उन ने बीचन भडुण की जो यहाँ पावर है लेस्ट एट डिनोमिनेटर प्ल्स ओर एट मैं धैस कम्नें चैनल एक्ते सिर्द में जिमत तब ही दाके हमारी यह दोनों फॉर्म सेम आईगी जो हमारी यहां पे गीवन है तो इन दिस वे इंप्रोपर फ्रेक्शन को कन्वर्ट करते हैं प्रोपर फ्रेक्शन के एक एक एक्जामपल के हमने शुरू सीखा कि अब हम देखते हैं प्रोपर फोर्म को अगर हमारे प्रोपर फोर्म में कैसे सघंवे करें तो बेसिक फोर्मूले पढ़ें गे कि पनीखिय करते हैं उसके बाद एक्जामपल कि तुरू सौल करके देखेंगे तो पहला है अपना जो पहली फोर्म है अगर मैंने माना दिनोमिनेटर वाली फोर्म है अगर हमारी रिपिटेशन ना हो रिपिटेशन का मतलब क्या होगा है यहाँ पे तो X-A फेक्टर है तो अगला X-A नहीं होगा एक्स प्लस A भी हो सकता है एक्स प्लस B भी कुछ भी हो सकता है यहाँ पर मैंने नीचे एक्स को एक्स से मल्टिप्लाई करें मैक्सिम पावर 2Y की बेटा तो इसके लिए मैंने माना तो सबसे पहले हमें वाले क्सेंट एक्स सर्व करने ऊते तो कॉंस्टल पावर में से कैसे आते हम नीचे देखना पड़ेंगा कितने प्रेकी цен मैं थ्सके लिए चोंसंक लिए किया मैंने a apply किया इस वाले bracket के लिए b a के नीचे जो हमारा पहला वाला bracket है उसको लिख दिया हमने और b के लिए second bracket के लिए मैंने b consent लिया उसके नीचे second वाले bracket को apply कर दिया प्लस b तो इस वे में अगर हमें इस form में question होता है इस वे में पार्सर फेक्शन अगला लेटर अगर डिनोमिनेटर रिपिटेशन में आ जा है इट मिन्स कि यहां में यहां पर भी एक्स माइनस एक्स माइनस एका all is को यहां पर हमारे open करेंगे तो दो ब्रेकेट बनेंगे वीटा दो ब्रेकोट के लिए दो consent हैंगे हमने दो आ लेकर बार और जिया प्लस का साइन आएगा पहले ब्रेकेट के नीचे X-A लिकेंगे with power 1 and अग लेगें नीचे X-A का whole square लिकेंगे तो अगर एक power एजो पहले लेगे नीचे एक power इसके बाद एक और बाद repeat आए तो ये दो power आएगी एक और एक जंपर लेते इसका repetition का बेटा इट मींस मानलो उपर मैं मतलब लीनियर एक्वेशन फॉर्म से रिपीटेम फ्रेक्टर तीन बार अथम एकस म Lisa a 2 क्यूब तो एकी क्यूब है तो क्यूब है इतमें इसके मारबार तीन कॉंसेंट आएंगे विस इज ए प्लस बी प्लस सी तो एके नीचे जो हम वेल्यू लगाएंगे एक्स माइनस ए लगाएंगे बी के नीचे एक्स माइनस ए का होल स्क्वार और सी के डिनोमनिटर में एक्स माइनस एकी क्यूब तो इंदिस विए अम इस फॉरम को पार्सर फ्रेक्शन फॉरम में कन्वर्ट करते है तो जिस इस इज इस था रेपीटेशन अगर डिनोमनिटर रिपीट हो जाए तो नाओ जो अपना next topic है guys इसी में repetition आ गया अगर मान लो अपनी जो form आ गई नीचे एक तो linear form है और दूसरी form है एक तो linear form है और एक quadratic form है एक linear है and quadratic है तो कैसे solve करेंगे तो चर्थी form है हमारे numerator में तो px plus q है लेकिन denominator में x-1 linear factor आ गया and एक जो factor आया है अपना which is equal to quadratic जिसके हम factor नहीं कर सकते possible नहीं है तो इसके जो factor करेंगे बेटा इसके जो consent हम लाएंगे जैसे यहाँ पर ABC आएचे यहाँ पर जो consent आएंगे इसके लिए consent आए तक आएगा इस bracket के लिए ए और यहाँ पर डिगरी डो ए maximum तो इसके दो answer आएंगे which is equal to b plus c तो यह quadratic equation है इसके जो consent होंगे इसको एक साथ लिखते हम a की bracket में बेटा तो नाउ और इसमें इतनी maximum power होती है maximum power को maximum power में एक पावर माइनस करते हैं तो दो पावर में एक पावर गई तो एक बचा तो x हो गया x square में एक पावर के जो एक बच किया तो पहले वाले कोपिसेंट के जाथ उसको अप्लाई कर देते हैं पहले इसे लगाते वे चलते हैं ओके टू ए तो वन लिख दिया और बीच में दोनों के बीच में प्लस का साइन है नाउ पहले कोंसेंट के नीचे पहला ब्रैकेट अप्लाई कर देंगे एक्स माइनस से और दूसरे कोंसेंट के नीचे दूसरा ब्रैकेट अप्लाई कर देंगे विच इकल टू एक्स स्क्वार पिलस बी एक्स प्लस सी तो इन दिस वे एक लीनिय और दूसरा क्वार्टिक डिनॉमिनेटर तो उसको हम रिपर्जेंट करते हैं पाइसर फ्रेक्श और नीच से जो अपने डिनॉमिनेटर में एक्स माइनस यह यहां पर होता है एक्स क्यूब पिलस बी एक्स स्क्राइब प्लस सी एक्स प्लस टी अगला यह होता है अगर मैं इसको पारिशर फ्रेक्शन में कन्वर्ट करना चाओ तो इस डेक्ट के लिए अपना जो क्ोणसरेंट आएगा बिटा एँगा प्लस इसके लिए कितने आएंगे मैक्सिम्म डिगरे ठी है तो तीन constant आएंगे a ले लिया तो यहां पर आएगा b plus c plus d now पहले constant के नीचे पहला bracket apply कर देंगे x minus a now second bracket के नीचे यह पूरा एक इसके लिए तीनों से एक constant है लेकिन तीन अलग अलग लेकिन complete एक है तो यहां पर maximum power 3 तो एक पावर माइनस करते हैं नाव सीचा लाइब कि यह भी कह सकते है कि यहां पर जी in सब्सक्राइब कि एक स्क्राइब है उस्यक्ता लगा दिए सीगेNY है पर दुसरियग एक एक सकते हैं ऐ exemption और क्योब ए तो क्यूब ए तो एक आँर लेस करते बहुं लगा देंगे तीन थिएक ब्र व्य इनकर देंगे दो इसके बार एक पाव रहे और एक फस्कार यह किसा की पाव 01 उताय तो इल्लियम डिमड्व किंवाटीड से ई स्वाथ टीवायड़ वाиком तो गाईज मुझे आशा है कि आपको ये कनवर्जन गरेसर फैक्षन के पार्सर फ्रेक्षन में अगर कौस्टन प्रॉपर फॉर्म में और तो प्रॉपर फैक्षन पॉर्म में ओठो समझ में आया होगा तो इन डिस वे हम उस question को अब parser fraction के form के question को solve करके देखेंगे integration में गाईज हम पहला example लेते parser fraction form का जिसको हम solve करके देखते parser fraction method ते integration के question को तो सबसे पहले हम देखेंगे बेटा इसमें हम सबसे पहले देखेंगे हम नहीं use क्यों कि अगर हम इसको separate करना जाए बेटा इस question को separate नहीं कर सकते देखेंगे कि कोई भी method लगाए हम चाहिए substitution लगाए जाए पाइपार्ट्मेंट रखाए किसी की अभी थुरू हम इसको इसको separate नहीं कर सकते तो अमने इसको separate करने के लिए हमें पार्ट्र प्रेक्शन मेचट लगाना पड़ेंगे कैसे अप्लाई करेंगे देखते बेटा तो अमें integration में जो function दे रखा है which is equal to x जिसको हमने rational function पड़ा था भी हमने पीछे बूरे कर एक्स ओवर x plus 1 and x plus 2 नाव इसको पार्ट्र प्रेक्शन फॉर्म में convert करेंगे हमने देखा इस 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 प्रोपर फॉर्म इसको लिख देंगे यह question कौन सी फॉर्म में yeah proper form वाब क्योंकि बने टर्की पावर कैसे लेसर डिनोमिनेटर करेंगे पार्ट्र प्रेक्शन फॉर्म में थो एक्स प्लस आए डिनोमिनेटर रेज नोन रिपेटंंग एं तो कितने हमारी डोव दूम नव्यंटर लाइक टिया मैंने पेले यो complete apply किया a apply कर दिया है बीस में लगा है डूसे के लिए को जो goin come种 Ant apply कि अ वी पहले bracket के един ये दूसे bracket gap ले vontade apply किया भी नाव महां पह्वेने bracket मैं औरद E घॉर के नीचे A एक प्लस वन लिख दिया दिया और इसके लिए बी माना था इसके नीचे X plus 2 apply कर दिया ओके बेटा now repeat again तो हमाई दो bracket है दोनों ही non repeating है दोनों के लिए मैंने पहले के लिए जो concern apply किया है second के लिए b तो पहले a concern के लिए पहला bracket लगा दिया लिख दिया उसके नीचे denominator में and b के लिए b concern के लिए दूसरा denominator वाली value लिख दिए भी की वेल्यू का आहिकि इसको सौल करना है इट मिंज कि यह इंडोय फोव में कनवर्ड हो जागा पिर इसका इंटिगेसें सौल करते टेंगे तो अपना ओल आओर इंटिकेस्ट का कर सोथ जाए कैसे करेंगे देखेंगे पीटा इसका एल सम्व लेलो इसको ऐसे लिग x plus 2 into a plus x plus 1 into b now अमने देखा डोनों equal to में डोनों denominator equal है x plus 1 चे x plus 1 कट गया x plus 2 चे x plus 2 cancel out हो गया now जो अपना question रहे है question remaining रहे है x equal to a x plus 2 plus b x plus 1 now this is our solution of this question now we find out value of a and b a and b की value को find out करने लिए पहला method पहला जो simple वाला method है उससे कर रहे हैं बेटा पहला bracket अपना क्या है x plus 1 जो denominator में bracket है उसके थूरू करेंगे है तो हमें बता है x plus 1 है पहला bracket तो x plus 1 को हम 0 के एकवर रख देंगे and यहां जो x के value find out कर देंगे minus 1 ना ही और जो यह वाली equation find out भी हमारी number 1 तो अब हम क्या करेंगे number 1 equation में x के value minus 1 पूट कर देंगे इस question में जहां भी x x हमें दिख रहा है वहाँ पे minus 1 पूट कर देंगे 1 हो गया तो 1 a equal to minus 1 तो a equal to अपना यहां आगया minus 1 तो हमारी यहां थे a की value find out भी है गया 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 बी की value देखते है तो पहला bracket लिया था गया हमने अब लेंगे दूसर बैकेट के दुरू तो second bracket x plus 2 है इसको मैंने 0 का equal put किया तो यहां थे x की जो value आई minus 2 इसको भी हमने put कर दिया जो हमारी जो equation बनी थी यहां पर number 1 इसमें put in 1 तो यहां पर x लिका है x की जगे जो put करेंगे guys minus 2 minus 2 equal to a x की जगे minus 2 plus 2 plus b x की जगे minus 2 plus 1 now यह 0 हो गया बैटा यहां पर minus b हो गया minus b रहे गया यहां पर equal to minus 2 minus से minus cancel out हो गया b equal to 2 b की value जो अपनी find out होगी 2 तो हमें जो प्राप्ट हुआ a equal to minus 1 और b की value जो मिली हमें 2 मिली अब इन डोनों को value को जो हमने passer fraction form बनाईती इसकी इसकी इस पर put कर देंगे जो हमारी जो passer fraction form थी x x plus 1 और x plus 2 which is equal to a a की जगे value put करती गाइज हमने a की value minus 1 है तो minus 1 divided by x plus 1 plus b over x plus 2 तो अमने देखा कि a और b की value find out होगी गाइज अपनी नाव sold question इसके बाद क्या है बेटा यह integration का sign है अमने यहां पर now integrate the both side दोनों साइड हमने क्या का integrate कर दिया as per given question अभी तक हमने क्यों को simplify किया guys question को proper form में प्रोपर तो dx की रिस्ट्ट में लिख दिया same यहां पर भी हमने same process की x plus 1 इसको dx का respect में integrate करेंगे प्लस जो b की value है यहां बी की value जो अपनी आई थी बेटा टू आई टी टू पूट करती टू ओवर x plus 2 विस रिस्ट्ट टू डी एक्स हमने इसका integration किया यहां चे माइनस common ले लिए बटा इट मींज कि यह वाली जो form होगी बीवन फोर्म ची इस form में convert होगी दोनों ही form क्या है यह same है जो मैंने लेकिन इसको जब मैंने convert किया question अपना easy होगा integration को करने के लिए तो यहां पर माइनस common ले लिए 1 over x plus 1 into dx यहां चे 2 common ले लिए integration 1 over x plus 2 with respect to dx तो 1 over x का तो integration 1 by x equal to log x होटा है बेटा तो इसका अंचा minus log of bracket में x plus 1 mod plus 2 into 1 by x का log x होटा है तो x plus 2 यहां पर log आएगा बेटा 1 by x का integration log x plus c तो अपना जो complete answer आगिया इसका बेटा minus log x plus 1 का mode plus 2 into log x plus 2 mode close plus c this is our complete integration of given question तो इस वे में guys गाइज नेक्स एक्जामपर लेते हैं एक्जामपर नमबर तू यहां बेभी अम डिनोमिनेटर को सेपरेट निका सकते बेटा तो मैं क्या पार्षर प्रेक्शन मैटड अपलाई करना पड़ेगा ताकि यह दोनों सेपरेट हो जाए अपना कोसर इंटिकेशन का सॉल हो जाए तो नाव जो अपना कोसर ने बेटा विच इस इक्वल टू वन ओवर जो फोर्म दे रखिए एक्स प्लस टू और एक्स माइनस थ्री इसको देखा आपने उपर पावर नीचे पावर टू है उपर कम है तो नुमिनेटर की पावर लेशन नीचे की गरेटर है तो प्रोपर डूसरे ब्रैक्रीट के लिए है जो मनेटर रगाउन ऐए खेगाउए लो समय है एक्स प्लस वन लिखाए क्योंकि इसके लिए एक्स माइनस थ्री है एलसम इसका जब लीएंगे विटा थो एक्स प्लस टू और एक्स माइनस 3 हेड़ की चाए करेंगे हमने प्लस भी इंट्वी स्कूर्स से मल्टिप्लाइं करेंगे एकस माइनस टू और एक्वल टू में हमारा कॉशन टा वन ओवर एक्स प्लस टू और एक्स माइनस थिरी तो गाइस हमने देखा कि कि X-2 चुज़े X-2 कट गया X-3 से X-3 कट गया now cancel out हो गया तो अपना जो question remaining रहे गया one equal to A X-3 plus B into X-2 now इस form में आगे बेटा अब हमें क्या करना है इसमें A और B की value find out करना है इस equation के छोड़ो और यहां पर put कर गए question को solve करना है मैंने मानने equation वहनने है तो सबसे पहला जो bracket है अपना X-2 है तो अमने माना कि वी नो X-2 को अमने 0 के युका जो यह वाला जो पहला bracket है उसको 0 के युका रखा गाईज और यहांचे X की value minus find out करने which is minus 2 इसको अमने पूट कर रहा है जो हमारी equation निकली जे बेटा इन 1 X की जगे minus 2 पूट किया तो यहां पर हमारा left hand side पर one है A in 2 X की जगे minus 2 पूट किया तो minus 2 और minus 3 plus B X की जगे minus 2 पूट किया minus 2 कि सोरी गाई यहां पर X plus 2 था यहां पर X plus 2 लिखना था यहां पर X plus 2 तो प्लस 2 तो यह 0 हो गया यहां पर minus 5 आएगा minus 5 A एक्वल टू वन हो जाएगा और A equal to आएगा बेटा minus 1 और 5 तो A की value minus 1 by 5 आई ऐसे हम क्या करेंगे B की value find out कर लेंगे काई यहां पर बता देता हो बेटा में तो B यहां पर ले ले लेते हैं तो B कैसे find out हो जगो है second bracket given है बेटा second bracket हमारा X minus 3 है इसको 0 का equal रख देंगे तो X की value अपनी 3 find out हो गोई इसको भी क्या करेंगे put करेंगे इस वारी equation में जो यह वाली equation है put in one तो अपना solution आएगा X equal to A X की जगे 3 put कर दिया 3 minus 3 plus B into X की जगे 3 put कर दिया आइज मैंने 3 plus 2 तो यह 0 हो गया बेटा 3 पेटा 2 5 तो 5 B equal to 1 तो B equal to 1 by 5 result आया now put A and B in पार्सर फ्रेक्शन फॉर्म जो पार्सर फ्रेक्शन फॉर्म है उसमें डाल दिया जो की यह वाली थी बेटा इसमें पूट कर दिया which is equal to 1 over X plus 2 X minus 3 is equal to A A की वैली जो पनी find out विये guys minus 1 by 5 A की वैली minus 1 over 5 एक तो division में आ जाएगा और X plus 2 plus B की वैली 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 1 by 5 पूट कर दे एंड डिवीजन में X minus 3 नाव इंटिकेर्ट तो इंटिकेर्ट कर दिया दोनों साइड अब यह अपना पार्सर फ्रेक्शन में हो गया और इसली सॉल हो सकता है तो 1 over X minus 2 X minus 3 with respect to dx यहां जह मैंने यहां पर पहले हम इंटिकेर्ट ले ले लेते हैं minus 1 over 5 X plus 2 with respect to dx प्लस इंटिकेर्ट अब मैंने दोनों साइड इंटिकेर्ट कर दिया गाईज तो 1 over 5 X minus 3 with respect to dx नाव शोल्टर कोशन यहां चे माइनस 1 by 5 ले लिए लिए और यहां पर जो इंटिकेशन में ले गए एकस प्लस टू विए इस प्लस टू विडि-स्प्ट विडी-स प्लस यहां जहां भी और विडी-स प्लस लो गोड में लेंगे एक्स प्लस टू का मोड प्लस यहाँ पर वन बाई फाई बाया है वन बाई एक्स का इंटिकेशन लोग एक्स होता है तो इसका हो जाएगा लोग एक्स सोरी माइनस ट्री प्लस कॉंसेंट लगा दिंगी सी तो इस वे में गाईज हमने देखा कि जो गीवन कोशन था वन ओवर एक्स प्लस टू और एक्स माइनस ट्री का सोल्विशन कर रहा है विद्धी एलप आप पासर प्रेक्शन मैथड तो गाईज अब एक काम करना सेल्प असेज्मेंट के तोर पे असेल्प असाइमेंट के तोर पे एक कोशन करके देखना विच इस इक्वल तू integration of 3x plus 1 divided by x plus 1 और x minus 1 with respect to dx एक और कोशन देता हूँ बेटा गाईज integration of x over x minus 3 और x plus 3 with respect to dx तो गाईज आई ओप की मुझे आपको मेरा ये lecture समझ में आया होगा next lecture में आगे कोशन देखेंगे पासर वेक्षन के जित्से कि आपके concept और पी स्टों हो जाए और किस वेवें डिफरेंट वेवें में पासर वेक्षन के कोशन आते हैं उनको identify करना सीखेंगे thank you for watching my video thank you guys कोमें आते हैं कोशन आते ह हमन आते हैं कोशन आते हैं झाल झाल